अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel student life. आज मैं आपके साथ MGT101 का लेसन नंबर 24 डिस्कस करूंगी। इसकी हेडिंग क्या है? Debtors, creditors, accruals and provision for bad debts. अब सबसे पहले क्या है क्रेडिटर्स। क्रेडिटर्स क्या होते हैं? ऐसी थर्ड पार्टी होती है या ऐसे पर्सन होते हैं जिनके, जिन्होंने किसी की अमाउंट पे करनी होती है, यानी जो पेएबल होते हैं, ठीक है। जैसे अगर आपने किसी के पैसे देने हैं तो आप क्या हैं, क्रेडिटर हैं। आप उसके क्रेडिटर हैं, आपने उससे चीज़ खरीदी लेकिन अभी तक आपने पैसे नहीं दिए तो आप उसके क्रेडिटर्स हो, हो जाएंगे। और बेसिकली आपका वो आपके सर पे एक कर्ज़ होता है तो उसको आप क्या कहेंगे, लाइबिलिटीज़ में भी उसको आप अकाउंट करेंगे। उसके बाद जब इसकी अकाउंटिंग स्टेटमेंट्स बनेंगी तो वो क्या बनेंगी कि जब आप किसी से गुड्स परचेज करते हैं क्रेडिट पे तो उसमें जो स्टॉक अकाउंट होता है वो क्या होता है, डेबिट होता है, और क्रेडिटर्स जो उसमें क्रेडिटर्स अकाउंट वो क्या होते हैं, क्रेडिट होते हैं। अब इसी चीज़ को अगर आप रिटर्न कर देंगे, गुड्स रिटर्न में अगर ये चीज़ चली जाएगी तो ये ऑपोजिट हो जाएगा। जैसे क्रेडिटर्स अकाउंट पहले क्रेडिट थे तो वो डेबिट हो जाएंगे और स्टॉक अकाउंट जो पहले डेबिट था वो क्या हो जाएगा, क्रेडिट। और at the time of payment पे ये परचेज ऑफ गुड्स के तरह होंगे, ये सेम होंगे। जैसे परचेज ऑफ गुड में क्रेडिटर अकाउंट क्या था, डेबिट था, तो इसी में भी पेमेंट के टाइम पे आप क्या हो जाएंगे, डेबिट हो जाएंगे, और जो कैश बैंक अकाउंट आपका हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। उसके बाद क्या डिस्काउंट रिसीव। डिस्काउंट क्या होता है, जब आपको किसी चीज़ पे कोई एक्स्ट्रा चीज़ मिल रही है किसी इनकम पे, या फिर आपको कि कोई किसी स्टॉक की जो कॉस्ट है उसमें आपको रिडक्शन हुई है, यानी आपको कुछ डिस्काउंट रिसीव हुआ है तो वो होता है। और उसको आप अकाउंटिंग में कैसे लिखेंगे, इसमें क्रेडिटर्स क्या होता है, डेबिट होता है, और जो डिस्काउंट रिसीव्ड या स्टॉक होता है वो क्या होता है, क्रेडिट होता है। उसके बाद एक्रूड एक्सपेंसेस। एक्रूड एक्सपेंसेस क्या होते हैं, जो कि पेएबल होते हैं, यानी अगर आपने किसी से उधार लिया है तो अभी आपने उसको वो देना है, यानी अभी आप उसको दे नहीं रहे या अभी आपने दिया नहीं, वो प्रोसेसिंग में है वो चीज़, तो इसको क्या कहते हैं, एक्रूड एक्सपेंसेस। मतलब अगर आपने किसी के कोई पैसे पे करने हैं तो आपने अभी पे नहीं किए, और अगर आपने किसी से रिसीव करने हैं तो अभी आपने वो रिसीव नहीं किए। तो इसकी अकाउंटिंग स्टेटमेंट्स क्या होंगी, एक्सपेंस अकाउंट इसमें डेबिट होगा और एक्रूड एक्सपेंस या एक्सपेंस पेएबल भी इसको कहते हैं, ये क्या होगा, क्रेडिट होगा। अगर आप इसको रिटर्न कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, ऑपोजिट हो जाएगा। इसमें जो एक्सपेंस पेएबल है या एक्रूड एक्सपेंस है वो क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा इस कंडीशन में, और जो रेलिवेंट एक्सपेंसेस हैं वो क्या हो जाएंगे, क्रेडिट हो जाएंगे। यानी सिंपल अकाउंट और जो रिटर्न अकाउंट होता है वो एक दूसरे के ऑपोजिट होता है। अगर उसमें एक चीज़ क्रेडिट हो रही है तो रिटर्न में जाके वो डेबिट हो जाएगी, ठीक है। इसी तरह अगर पेमेंट के टाइम है तो पेमेंट के टाइम पे उसमें एक्रूड एक्सपेंसेस और एक्सपेंस पेएबल है वो क्या होंगे, वो आपके डेबिट ही रहेंगे, और जो कैश, कैश अकाउंट है वो आपका क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। उसके बाद क्या difference between accrual and provision. Accrual और प्रोविजन में क्या डिफरेंसेस होते हैं। एक्रूअल अकाउंट क्या होते हैं या एक्रूअल एक्सपेंसेस क्या होते हैं, ऐसे एक्सपेंसेस जो एग्जैक्ट आपको पता होते हैं, यानी आपको पता होता है मेरा इस चीज़ पे इतना खर्चा होना है, तो ये आपके एक्रूअल एक्सपेंसेस होते हैं।
और प्रोविज़न क्या होता है, जो जिस पे आपको बाद में एक माइंड बनाना पड़ता है, एक आइडिया सारा बाद में लगाना पड़ता है, यानी आपको काम होने के बाद पता चलता है, आपको कोई आइडिया नहीं होता कि इस पे कितने पैसे लग रहे हैं और कितना, कितने एक्सपेंसेस आएंगे, कितना अमाउंट इस पे मेरी खर्च होगी। इसको आपको बाद में सारी कैलकुलेशन करने के बाद आइडिया होता है, अंदाज़ा होता है, आपकी सारी कैलकुलेशन सामने आती है कि मुझे इस चीज़ पे इतना पैसा खर्च करना पड़ा। तो ये आपके क्या होते हैं, ये आपके प्रोविजंस एक्सपेंसेस होते हैं जिनके बारे में आपको कोई आइडिया नहीं होता। तो इसमें अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे होगा, यानी इसको अकाउंटिंग में कैसे लिखेंगे कि जो आपका at the time of recording provision है जिसमें रेलिवेंट एक्सपेंस अकाउंट है वो डेबिट होगा और प्रोविजन आपके क्या होंगे, क्रेडिट होंगे। और पेमेंट के टाइम पे जब आप पेमेंट बना रहे होते हैं तो उसमें प्रोविजन क्या होते हैं वो डेबिट हो जाते हैं और जो आपका कैश बैंक होता है या अकाउंट बैंक होता है वो आपका क्या हो जाता है, क्रेडिट हो जाता है। उसके बाद डेटर्स हैं, डेटर्स क्या होते हैं, जो आपके कर्ज दहिंदगान होते हैं जिन्होंने आपको पे करना होता है, ठीक है, आपको आपसे उन्होंने कोई गुड्स, कोई माल, कोई चीज़ें ख़रीदी होती है तो उनकी पेमेंट्स अभी आपको नहीं की होती, यानी वो आपके कर्जदार होते हैं, उन्होंने आपके पैसे देने होते हैं। तो ये क्या होता है, डेटर्स होते हैं। इसको आप अकाउंटिंग के टर्म में कैसे लिखेंगे, जैसे कैश या बैंक है, डेटर्स है तो वो डेबिट होंगे और जो सेल्स हैं और रेवेन्यू है वो क्या क्रेडिट होंगी। और जब रिसीट के टाइम पे ये क्या होगा, कैश बैंक आपका डेबिट ही रहेगा और जो डेटर्स हैं वो आपके क्रेडिटर्स हो जाएंगे। ज़ाहिर है वो आपको पैसे पे कर देंगे तो वो आपके क्रेडिटर्स हो जाएंगे। और उसके बाद जब आप इसको रिटर्न में करेंगे तो सेल्स आपकी ऑपोजिट में चली जाएंगी, यानी वो डेबिट हो जाएंगी और जो डेटर्स हैं वो आपके क्रेडिट हो जाएंगे। और फिनिश गुड स्टॉक जब आप रिटर्न करेंगे तो वो आपका डेबिट हो जाएगा और कॉस्ट ऑफ गुड्स सेल्स आपकी क्रेडिट हो जाएंगी। यानी जो चीज़ पहले सिंपल में डेबिट है वो ऑपोजिट में आके रिटर्न में आके क्रेडिट हो जाएगी और जो क्रेडिट है वो ऑपोजिट और रिटर्न में आके डेबिट हो जाएगी। उसके बाद क्या बैड डेट्स, बैड डेट्स क्या होते हैं, ऐसे कर्जे जिन पे आपको थोड़ा सा खपना पड़ता है, जो आपको ईजीली रिसीव नहीं होते, यानी आपको बिजनेस में लॉस दे रहे होते हैं। आपसे माल ख़रीदा या तो वो बंदा आपको तंग कर रहा होता है कि मेरे पास अभी पैसे नहीं हैं, यानी आपने किसी को माल बेचा तो वो पर्सन आपको तंग कर रहा होता है कि अभी मेरे पास ये माल नहीं है, मैंने आपको पे कर दूंगा जब मेरे पास होगा। इसी तरह वो आपको तंग करता है और आपको बिजनेस में उसकी वजह से लॉस हो रहा होता है, तो उनको क्या कहते हैं, बैड डेट्स, यानी बुरे कर्जे जो आपको नुकसान पहुंचा रहे होते हैं, लॉस दे रहे होते हैं, या आपको उनको रिसीव करने में प्रॉब्लम, रिस्क लेना पड़ा होता है या रिस्क इन्वॉल्व होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, recording of bad debts. Bad debts की रिकॉर्डिंग जब आप करते हैं तो उसमें आप क्या लिखते हैं कि आपके जो स्टॉक है वो भी आपको रिटर्न नहीं हुआ और आपको उसके पैसे भी नहीं मिले, ठीक है। तो ये आपके बैड डेट्स होते हैं और इसको आप फाइनेंशियल अकाउंट में कैसे लिखते हैं कि जो आपके बैड डेट्स होते हैं वो डेबिट होते हैं और जो आपके डेटर्स होते हैं वो क्या होते हैं, क्रेडिट होते हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें क्या होता है कि आपको सारे एक्सपेंसेस जो हैं वो दोबारा से दर्ज करने पड़ते हैं। ज़ाहिर है आपकी इनकम पे असर पड़ता है, आपको आपका कर्ज नहीं मिलता और जो आपका बैलेंस शीट का फिगर होता है उसको भी आपको दोबारा से मेंटेन करना पड़ता है, यानी आपकी सारी जो बिज़नेस की फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो चेंज हो जाती है, ठीक है। उसके बाद क्या रिकॉर्डिंग ऑफ प्रोविजन क्या है, जब आप इसकी रिकॉर्डिंग करते हैं या इसको रिकॉर्ड करते हैं तो इसमें जो provision of bad debts profit and loss में ये क्या होगा, डेबिट हो जाएगा और provision for bad debts ये क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। बैलेंस शीट में आपको इसको डिडक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद क्या, presentation of provision for bad debts, extract of profit and loss, profit and loss show the provision. इसमें क्या होगा कि आपका जो ग्रॉस प्रॉफिट होगा उसमें से आपको एक्सपेंसेस लेस करने पड़ेंगे। ज़ाहिर है आपको जो एक्सपेंसेस आपके हुए आपको वो भी लेस करने पड़ेंगे। उसके बाद जो प्रोविजन फॉर बैड डेट्स है, यानी आपको जो कर्जे नहीं मिले आपके, वो भी आपको लेस करने पड़ेंगे। ठीक है, तो क्या था आपका जो टोटल अमाउंट थी वो वन लाख थी, और जब आपके पास बैड डेट्स थे वो फाइव थाउजेंड थे, जब आपने उसमें से वो माइनस किए तो आपके पास क्या हो गया, नाइन्टी फाइव जो है वो रेस्ट आपके पास अमाउंट होगी। उसके बाद bad debts and provision for bad debts क्या होगा, प्रोविजन और बैड डेट्स इसमें डेबिट होंगे और डेटर्स इसमें आपके क्या होंगे, क्रेडिट होंगे। प्रॉफिट एंड लॉस में इसका रिकॉर्डिंग कैसे होगी, चूँकि ये आपके पहले से ही बने हुए हैं, जिनको आपने पहले से ही रिकॉर्ड किया हुआ है, तो इसको प्रॉफिट एंड लॉस में इसका अफेक्ट नहीं होगा। लेकिन जब आप इसको दोबारा से रिकॉर्ड करेंगे, दोबारा से इसको करेंगे, मेंटेन करेंगे, तो ये जो प्रोविजन बैड डेट्स है बैलेंस शीट में इसको आपको लेस करना पड़ेगा, डेबिट हो जाएंगे, और जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आप इसको क्या करेंगे, क्रेडिट की फॉर्म में लिखेंगे। अब जब ये इंक्रीज़ हो रहे हैं, इनमें इजाफा हो रहा है, तो आपके जो बैड डेट्स हैं वो डेबिट हो जाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस में, और वैसे प्रोविजन फॉर बैड डेट्स आपके क्या हैं, क्रेडिट हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपके साथ एक एग्जांपल शेयर की गई है जिसमें आप नवंबर, जनवरी और अप्रैल, अप्रैल के आपको किसी कंपनी की बैड डेट्स की इंफॉर्मेशन दी हुई है ड्यूरिंग अ ईयर, और उसके बाद क्या है आपके साथ टोटल डेटर्स अमाउंट शेयर की गई है, और, और उसके बाद यहाँ पे आपके साथ डेटर अमाउंट शेयर की गई है, और उसके बाद क्या है एटीन हंड्रेड इसमें से कंसीडर किए गए हैं बैड डेट के तौर पर। आपने इसको profit and loss balance sheet में दिखाना है। अब सबसे पहले आपके पास जो एक बैड डेटर का अकाउंट बनेगा जिसमें आपने सारी रिकॉर्डिंग करनी है, उसमें ये सब चीज़ें क्या होंगी, उसमें ये सब चीज़ें डेबिट होंगी, यानी आपके जो भी इसमें बैड डेट्स आए हैं वो क्या होंगे, डेबिट होंगे। जब आपने उनको अकाउंट किया तो वो आपके पास क्या आ गया, ट्वेल्व थर्टी। ठीक है, उसके बाद जब आप इसको बैलेंस शीट में दिखाने लगेंगे तो बैलेंस शीट में उसने से आपको बताया है कि जब आपने इसमें से जो आपके प्रोविजन हुए हैं, यानी जो आपको कंसीडर किए गए हैं थर्टी फाइव हंड्रेड में से बैड डेट, वो इसमें यहाँ पे आएंगे। ठीक है, और उसके बाद जब profit and profit and loss account का आप बनाएंगे वाउचर तो उसमें क्या आएगा, उसमें आपके यही जो बैड डेट्स हैं ये किस में आ जाएंगे, पहले ये क्रेडिट में थे बैलेंस शीट में और प्रॉफिट एंड लॉस में ये डेबिट में आ जाएंगे। अब आप इनको कैसे सॉल्व करेंगे कि आपके पास जो थर्टी फाइव हंड्रेड है इसमें से आपने टोटल जो एक्सपेंसेस हैं आपके बैड डेट्स हैं वो आपने माइनस कर देने हैं, तो आपके पास क्या आ जाएगा, करंट एसेट्स आपके पास थर्टी थ्री टू हंड्रेड आ जाएंगे। और जो आपके पास पूरे साल में जो नुकसान हुआ या आपको बार बार लॉस हुआ वो आपका कितना था, जब आपने उसको एक सिंपल अकाउंट में रिकॉर्ड किया सारे टोटल को, तो वो आपके पास क्या था, ट्वेल्व थर्टी। उसके बाद एक और एग्जांपल उन्होंने आपके साथ शेयर की है कि इसमें आप बैलेंस शीट कैसे बनाएंगे डेटर्स की, और आपके साथ बाकी बैलेंस ऑफ प्रोविज़न या बाकी चीज़ें जो शेयर की गई हैं उसका सारा रिकॉर्ड आपको यहाँ पे करके दिखाया गया कि जो चीज़ बैलेंस शीट में क्रेडिट हो रही है वो प्रॉफिट एंड लॉस में जाके डेबिट हो जाएगी। तो ये भी आपने देखना है। और बेसिकली इसमें मेन लेक्चर में आपकी डेफिनेशंस थी ज़्यादा, जिसमें आपको ये देखना है एक जो चेंज डेफिनेशन आपकी आई है, एक्रूड एक्सपेंसेस आए हैं कि वो कौन से होते हैं और प्रोविज़न क्या होता है, बैड डेट्स क्या होता है। तो इसकी आपने एंट्री देखनी है कि ये सिंपल में कैसे होते हैं, रिटर्न में क्या जाके हो जाते हैं, इनको आपने याद रखना है। आप एक सिंपल नोटबुक में इनको नोट कर लें कि जब आप इसकी रिकॉर्डिंग करते हैं या अपने पास इसको दर्ज करते हैं तो ये आपके पास क्या होते हैं, और जब ये रिटर्न हो जाते हैं या प्रॉफिट में जाते हैं या बैलेंस शीट में जाते हैं तो तब इनकी नेचर कैसे चेंज हो जाती है। तो ये सब चीज़ें इसमें मेन थी जो आपको याद रखनी है। तो उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो तो आप पूछ सकते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को फ़ायदा हो सके। और मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।